Hello everyone, welcome back to Giva. और आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ Lakme jewel Sindoor का। तो लैक्मे की Lakme liquid Sindoor दो शेड में आती है, पहली है रेड और दूसरी है मरून। तो रेड वाले का मैंने रिव्यू कर दिया है, अगर आपको वो देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूँगी। और इसकी सेल्फ लाइफ है टू ईयर, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, एक्चुअली ना ये ब्लैक पेन से लिखा हुआ है इसलिए इतना पता नहीं चल रहा है। 2022 तक ये चलेगी और इसका प्राइस है 140। I think Lakme brand है, इस वजह से इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा हाई है, क्योंकि क्वांटिटी इसका सिर्फ 4.5 ml है। और ये हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड ब्रांड के थ्रू बनाया गया है। और बात करते हैं इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन, बस दो ही तीन इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कि इसे यूज़ करने से पहले इस तरह चेक करें and keep away from direct sunlight, तो डायरेक्ट सनलाइट में कोई लेन भी नहीं जाता है। और ये ट्रैवल फ्रेंडली है, पैकेजिंग इसकी काफ़ी क्यूट है और ये इस तरह से ट्विस्ट करके ओपन होती है। और इसका इसका एप्लीकेटर भी है जो बहुत अच्छा है, मुझे लगा इसका एप्लीकेटर 45 डिग्री के एंगल टाइप का एप्लीकेटर है। अब मैं इसे अप्लाई करके आपको ये सिंदूर दिखाती हूँ। और ये जस्ट एक स्वैच की इसमें ज़रूरत पड़ती है, उससे ज़्यादा नहीं। और ये एक मिनट के अंदर ड्राई हो जाता है बहुत ही ईज़िली। और इसके अंदर ना कुछ स्पार्कल है, ग्लिटरीनेस है, बट इतना नहीं है कि इतना ज़्यादा नहीं है कि आप अगर माथे पे लगाएंगे इसे तो ये चमकेगा, ये बिल्कुल भी नहीं चमकेगा। थोड़ी देर बाद ये बिल्कुल भी मैट फिनिश, मैट लुक देगा। तो इस वजह से न डरें कि इसके अंदर थोड़ा सा ग्लिटर टाइप का दिया हुआ है तो बहुत ज़्यादा चमकेगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। और ये वाटर प्रूफ है, तो अगर आप लगाते हैं, अगर पानी भी गिर जाता है तो तुरंत ये बहने वाला नहीं है जब तक आप इसे छुड़ाएँ ना। तो ये था मेरा छोटा सा review on Lakme jewel Sindoor के ऊपर। अगर आप वुड बी ब्राइड हैं तो आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, आप तीज के लिए परचेज़ कर सकते हैं, करवा चौथ के लिए बहुत सारे फेस्टिवल हैं हमारे लाइफ में, तो आप डिफरेंट फेस्टिवल के लिए इसे परचेज़ कर सकते हैं। और ये बहुत ही एलिगेंट लुक देता है, बहुत ही अच्छा मैट फिनिश लुक देता है, तो आप इसे शादी पार्टी कहीं के लिए भी इसे परचेज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी। और लैक्मे ब्रांड ईज़िली बहुत हर जगह अवेलेबल होता है, लेकिन ना कुछ चीज़ों से आप बच के रहिएगा, क्योंकि ना बहुत लोग ना लैक्मे का लाइक नहीं होता है, लैक्मे की चीटिंग, लैक्मे का ना रेप्लिका बना के उसी टाइप का प्रोडक्ट बेचते हैं। तो आप जब भी इसे लीजिएगा बड़े दुकानों पे, बड़े शॉप्स पे लीजिएगा, छोटे मोटे शॉप से मत परचेज़ कीजिएगा, क्योंकि वो लोग इसका रेप्लिका भी बनाते हैं और इस वजह से वो प्रोडक्ट अच्छे नहीं होते हैं। और लोग बोलते हैं कि लैक्मे के प्रोडक्ट अच्छे नहीं होते हैं। लैक्मे बहुत ही अच्छा ब्रांड है और इसके हर प्रोडक्ट अच्छे हैं। और अगर आपको वो सूट नहीं कर रहा है, इसका मतलब वो लैक्मे का प्रोडक्ट नहीं है, भले वो वहाँ पे लैक्मे का टैग दिया हुआ है। तो आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, मेरे चैनल पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ हो, बाय बाय।